अस्सलाम वालेकुम learners, welcome to our channel. और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे parametrization. parametrization एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है। तो आज के लेक्चर में फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग लेंगे और उसके बाद इस पे बेस्ड कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं parametrization से। तो देखिए parametrization का मतलब क्या है, ठीक है। लेट्स से मेरे पास कोई कर्व गिवन है, ठीक है, ये हम एक कर्व कंसीडर कर लेते हैं। ये एक कर्व मेरे पास गिवन है, तो इस कर्व की parametrization का बेसिकली मतलब क्या है? हमें वो अगर कह रहा है कि इस कर्व की आपने parametrization बतानी है या ये इसकी parametrization है, तो उसका मतलब क्या है? उसका मतलब बेसिकली ये है कि इस कर्व के लिए हम एक ऐसा फंक्शन डिफाइन कर लें, एक फंक्शन आर डिफाइन कर लें किसी इंटरवल ए बी पे, इस तरह से कि इस इंटरवल, इस आर में, इस आर फंक्शन में, इस इंटरवल से हम पॉइंट्स पुट करते जाएं तो हमें ये कर्व के पॉइंट्स मिलते जाएं, ठीक है। लेट्स से जैसे ये हमने एक फंक्शन आर डिफाइन किया है इस कर्व के लिए, कोई भी फंक्शन, ठीक है, इस आर में आप पॉइंट ए पुट करो तो हमें इस कर्व का पॉइंट यहाँ पे कोई पी मिल जाए, ठीक है। इसी तरह इसका एंड पॉइंट आप बी पुट करो तो इस कर्व का एंड पॉइंट आपको क्यू मिल जाए यहाँ पे, ठीक है। और सिमिलरली यहाँ पे कोई पॉइंट टी होगा और यहाँ पे इसके सारे पॉइंट्स आप पुट करते जाओ इस फंक्शन आर में, इस इंटरवल से आप पॉइंट्स पुट करते जाओ तो आपको इस कर्व के पॉइंट्स मिलते जाएं, ठीक है। तो अगर आप इस तरह का फंक्शन किसी कर्व के लिए डिफाइन कर लेते हैं तो फिर हम उसको क्या बोलते हैं, parametrization ऑफ कर्व बोलते हैं, ठीक है। या इस तरह की कर्व को हम पैरामीटराइज कर्व बोलते हैं। थ्योरेटिकली अगर हम इस डेफिनेशन को पढ़ना चाहें तो वो कुछ इस तरह से है। If you are able to define a function from a subset of real numbers to the curve such that the image of that function is given curve, ठीक है। क्या बात, वही बात कि आप कोई कर्व है उसके लिए आप एक फंक्शन डिफाइन कर लेते हैं किसी इंटरवल ए बी पे इस तरह से कि उसमें आप उस फंक्शन आर में उस सबसेट से आप उस इंटरवल से पॉइंट्स पुट करते जाएं और आपको कर्व के पॉइंट्स मिलते जाएं, ठीक है। और इस तरह से ये जो आर है, जो आपका फंक्शन है, उसका इमेज जो है वो हमें क्या दे, फंक्शन ऑफ आर इमेज जो है वो हमें क्या दे, पूरी की पूरी कर्व दे दे, ठीक है। तो इसे हम parametrization बोलते हैं। अब इसकी एग्जांपल लेते हैं। फॉर एग्जांपल, अब जैसे यहाँ पे हमने एक सर्कल कंसीडर कर लिया है जिसका सेंटर ज़ीरो ज़ीरो है और रेडियस क्या है, आर टू है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें पता है कि जो सर्कल की स्टैंडर्ड हमारे पास होती है parametrization, उसकी इक्वेशन क्या है, R of t is equal to a cos t a sine t. यहाँ पे ए क्या होता है हमारे पास, ये रेडियस होता है उस सर्कल का। तो यहाँ पे हमारा रेडियस क्योंकि टू है, तो अब यहाँ पे हमारी parametrization इस सर्कल के लिए parametric equation जो है वो क्या बनेगी, आर ऑफ टी हमारे पास इक्वल आ जाएगा two cos t comma two sine t, ठीक है। ये हमारी parametrization है इस सर्कल के लिए। और इसमें ये कौन से इंटरवल पे डिफाइन है, ज़ीरो से टू पाई इंटरवल में ये हमारे पास डिफाइन है।
अब हमारे पास ये इसकी parametrization है, हम इसको चेक भी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए ये हमने फंक्शन डिफाइन किया है आर टी, इस तरह से ये फंक्शन डिफाइन किया और इंटरवल हमने कौन सा लिया, ज़ीरो से टू पाई। अब ज़ीरो से टू पाई में हमारे पास जो भी पॉइंट्स हैं इनको हम पुट करते जाएंगे तो हमें इस सर्कल के सारे पॉइंट्स, इस कर्व के सारे पॉइंट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको आर ऑफ टी को क्या बोलते हैं, इसकी parametrization बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम अगर ज़ीरो पुट करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, देखिए कोस ज़ीरो हमारे पास क्या होता है, वन होता है, तो यहाँ पे टू आ जाएगा, कोस ज़ीरो वन और टू से मल्टीप्लाई होकर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। और साइन ज़ीरो हमारे पास क्या होता है, ज़ीरो, तो ये पॉइंट क्या आ जाएगा, ज़ीरो। तो हमने ज़ीरो पुट किया तो हमें क्या मिल गया, टू कोमा ज़ीरो पॉइंट मिल गया। इसी तरह जब हम आगे पाई बाई टू पुट करेंगे और सो ऑन इसी तरह पॉइंट पुट करते जाएंगे तो इस सर्कल का हमें हर एक पॉइंट मिलता जाएगा, पूरा का पूरा सर्कल हमें मिल जाएगा। इसीलिए हम इसको इसकी क्या बोलते हैं, parametrization बोलते हैं। इस तरह एक और एग्जांपल हम कंसीडर कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे एक हम सर्कल ले लेते हैं जिसका सेंटर ज़ीरो ज़ीरो ना हो, इसका सेंटर ज़ीरो ज़ीरो था। अब हम एक सर्कल कंसीडर कर लेते हैं जिसका सेंटर ज़ीरो ज़ीरो नहीं है, बल्कि उसका सेंटर हमारे पास कहाँ है, टू कोमा फाइव पे है, ठीक है। टू कोमा फाइव पे लेट्स लेट्स सपोज ये पॉइंट है, यहाँ पे हमारे पास इसका सेंटर है और इसका रेडियस क्या है हमारे पास फाइव है इस सर्कल का। तो इस सर्कल की parametric equation क्या बनेगी, ये हमारे पास स्टैंडर्ड है, स्टैंडर्ड इक्वेशन है। तो अगर ये सर्कल हमारे पास आ गया है तो इसकी parametric equation हम कैसे लिख सकते हैं, देखिए ए हमारे पास रेडियस होता है, यहाँ पे रेडियस की वैल्यू क्या है फाइव, तो ए की जगह क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हमारे पास चेंज है और वो चेंज क्या आया है कि यहाँ पे इसका जो सेंटर है, ये जो हमारे पास इक्वेशन है इसमें सेंटर क्या होता है, ज़ीरो ज़ीरो होता है, लेकिन ये जो हमने एग्जाम्पल ली इसमें हमारा सेंटर क्या है, टू फाइव है। तो जो सेंटर है इसके अकॉर्डिंग ये इक्वेशन थोड़ी चेंज होगी। चेंज कैसे होगी, देखिए अब इसकी parametric equation मैं आपको लिखना सिखाती हूँ, आप कैसे लिखेंगे, R of T is equal to, ठीक है, cos t, a cos t जो है वो हमारे पास ऐसे ही आ जाएगा, कोस टी और ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे फाइव है, ठीक है, कोमा यहाँ पे five sine t as it is आ जाएगा, ठीक है। और क्योंकि इसका सेंटर क्या है टू फाइव है, हमें पता है ये क्या पॉइंट है, एक्स वाई पॉइंट है, इसमें एक्स वाला पॉइंट क्या है टू और वाई वाला पॉइंट क्या है फाइव। तो जो एक्स वाली वैल्यू है उसको हम यहाँ पे ऐड कर देंगे कोस में, और जो वाई वाली वैल्यू है फाइव उसको हम यहाँ ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये इसकी इस तरह से parametrization हम निकाल सकते हैं। तो नेक्स्ट एग्जांपल हमने ली है ellipse की, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक ellipse लिया है जिसमें ये हमारे पास थ्री है पॉइंट और ये इसका पॉइंट क्या है टू है। तो जैसे हमने सर्कल की parametric equation लिखी थी R of t is equal to a cos t, a sine t होता है हमारे पास, ठीक है। लेकिन ellipse में क्या होता है, यहाँ पे ए की जगह क्या होता है बी होता है, a cos t b sine t, क्योंकि इसमें हमारे पास रेडियस नहीं होता बल्कि मेजर माइनर एक्सिस होते हैं, ठीक है। तो उनकी वैल्यूज़ ए बी की क्या आती हैं हमारे पास डिफरेंट रहती हैं, इसीलिए यहाँ पे हम क्या लेंगे ए बी लेंगे। तो अब यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आएगी थ्री कोस टी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ए की वैल्यू क्या है थ्री है और साथ में टू साइन टी आएगा।
क्योंकि b की वैल्यू यहाँ पे टू है। तो ये हमारे पास parametric equation है इस ellipse की, और ये कहाँ से हमारे पास यहाँ पे t वेरी कर रहा है ज़ीरो से टू पाई के दरमियान। तो यहाँ पे भी आप इस ये जो हमारे पास parametric equation हमने इसकी लिखी है, इसमें यहाँ से इस डोमेन से वैल्यूज़ पुट करते जाएँ तो आप देखेंगे कि ये पूरी कर्व हमें मिल जाती है, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, यहाँ पे हमने एक parabola कंसीडर किया है, ठीक है। parabola की इक्वेशन हमें पता है क्या होती है, y इक्वल एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये हमारे पास parabola की इक्वेशन होती है। हमने ये एक parabola कंसीडर किया है और इस parabola की हमने parametrization निकालनी है, तो वो हम कैसे निकालेंगे? इसके लिए आप क्या करें, simply x equal t put कर दें, ठीक है। X इक्वल टी लेंगे तो y की वैल्यू हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगी, y इक्वल क्या आ जाएगा, टी स्क्वायर आ जाएगा। तो इसके लिए हमारे पास जो parametric equation इसकी बनेगी वो क्या आ जाएगी, वो हमारे पास आ जाएगी t कोमा टी स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे जो फंक्शन हमारे पास डिफाइन हो रहा है वो क्या है, r of t is equal to t comma t square है। और इसमें डोमेन हमारे पास क्या है, डोमेन देखिए इसकी क्या है, माइनस वन से थ्री, तो माइनस वन से थ्री के दरमियान में हमारा जो है वो टी है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें, इससे आप वैल्यू उठाएं, जैसे ये माइनस वन आप पुट करें इस इक्वेशन में, तो देखिए माइनस वन अगर टी की जगह पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, minus one comma t square से क्या आ जाएगा, वन हो जाएगा। तो हमें कौन सा पॉइंट मिल गया, माइनस वन कोमा वन, तो वो कौन सा वाला पॉइंट है, माइनस वन कोमा वन, ये वाला पॉइंट आ गया, ठीक है, ये पॉइंट मिल गया। सिमिलरली आप यहाँ से पॉइंट्स उठाते जाएंगे और ये पूरा parabola जो है, ये पूरी कर्व है, ये हमें मिल जाएगी, ठीक है, सारे पॉइंट्स इस कर्व के मिल जाएंगे। तो ये जो r of t is equal to t comma t square है, तो ये इसकी हमारे पास इस parabola की parametrization है, ठीक है। तो parametrization को इस तरह से आप निकाल सकते हैं सिंपली, अगर आपको कोई कर्व गिवन, इक्वेशन गिवन हो, जैसे यहाँ पे ये इक्वेशन गिवन थी, हमें पता था ये parabola की इक्वेशन है, ठीक है, हमने parabola और हमने क्या किया, x इक्वल टी पुट किया और वहाँ से हमारे पास y की कोई ना कोई वैल्यू निकल आई। तो इसी तरह जब आपको इस तरह की इक्वेशंस गिवन होंगी, ठीक है, तो आप x इक्वल टी पुट करके वहाँ से उसकी parametrization निकाल सकते हैं, ठीक है। अच्छा जी, नेक्स्ट एग्जांपल इसकी देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक यूनिट सर्कल की parametric equation ले ली है, r of t is equal to cos t sine t, ठीक है। यूनिट सर्कल है जिसका रेडियस हमारे पास क्या है, इक्वल वन है। तो हमें पता है इसकी हमारे पास इस तरह से कुछ डायग्राम बनेगी, ठीक है, और parametric equation इसकी ये वाली है। अब यहाँ पे देखिए अगर मैं इस सर्कल को थ्री डी में मूव करूँ, ठीक है, ये सर्कल हमें पता है टू डी में है, प्लेन में है, अगर मैं इसको थ्री डी में मूव करूँ तो क्या होगा। देखिए जैसे मेरे पास पहले एक्स वाई प्लेन था, अब मैं जी प्लेन में भी मूव कर जाती हूँ। यहाँ पे ये मेरे पास सी है, एक्स है और ये वाई है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, यही जो सर्कल है इसको मैंने मूव कर दिया है थ्री डी में, और मैं कहती हूँ कि यहाँ पे z जो है मैं z को फिक्स कर देती हूँ z इक्वल वन के लिए। तो अब इसकी parametric equation हमारे पास क्या बनेगी, are of t हमारे पास इस तरह से आएगा, कोस टी sine t comma one, ठीक है। यहाँ पे जो इसका जी एक्सिस है वो हमारे पास क्या है, वन है, वो हमने फिक्स कर दिया है। तो कुछ इस तरह से ये हमारे पास इसकी कर्व जो शेप है वो थ्री डी में है, लेकिन यहाँ पे हम पेपर पे इसी तरह ड्रॉ करेंगे। तो कुछ इस तरह से इसकी हमारे पास शेप ड्रॉ हो रही है जिसमें हमारे पास जी की वैल्यू क्या है, वन है। तो ये हमारी parametric equation आ गई इस सर्कल की। अब यहाँ पे ये हमने z axis fix किया हुआ है z equal one, लेकिन क्या हो कि अगर हम z को फिक्स करने की बजाय हम इसकी वैल्यू t ले लें तो फिर हमारी parametric equation देखें कैसे आएगी। Are of t हमारे पास इक्वल आ जाएगा cos t sine t comma t आ जाएगा, ठीक है। अब z axis जो है वो हमारा वन नहीं है, बल्कि हमने z axis को क्या ले लिया है, t ले लिया है। तो अब t की जो वैल्यू है वो भी वेरी करी। अगर देखिए are of zero अगर हम लेते हैं, <clears throat> t को ज़ीरो लेते हैं तो हमारे पास क्या पॉइंट आएगा, one comma zero comma zero, ठीक है। लेकिन अगर हम वैल्यू इंक्रीज़ करते जाएंगे, टी की वैल्यू इंक्रीज़ करते जाएंगे तो फिर क्या होगा, हमारी जो कर्व है वो भी इंक्रीज़ होगी, ये जो हमारा सर्कल है ये भी इंक्रीज़ होगा। तो कुछ इस तरह से ये हमारे पास इंक्रीज़ होता जाएगा, ठीक है। जैसे जैसे इसकी वैल्यू टी की इंक्रीज़ होती जाएगी तो हमारा सर्कल जो है वो आगे इंक्रीज़ होता जाएगा। तो ये हमारे पास कुछ सिप, जैसे हम स्प्रिंग कहते हैं ना, तो स्प्रिंग टाइप हमारे पास इस तरह की शेप आती जाएगी, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे ये जो रेडियस हमारा यहाँ पे फिक्स है, रेडियस हमारा हमने क्या लिया हुआ है यहाँ पे वन लिया हुआ है। अब अगर हम यहाँ पे क्या करें कि रेडियस को भी फिक्स करने की बजाय रेडियस की वैल्यू जो है उसको हम क्या कहते हैं यहाँ पे कि हमारी रेडियस की वैल्यू भी टी है, ठीक है। Cos t comma t sine t comma k t, ठीक है। हम कह रहे हैं कि क्या है कि हमारा रेडियस जो है वो फिक्स नहीं है। अब हमारा साथ साथ रेडियस टी तो चेंज हो रहा था, यहाँ पे जो जी एक्सिस हमने लिया था फिक्स पहले था, पहले केस में फिक्स था, अब हमने टी को चेंज कर दिया, हमने कहा कि टी जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है, तो टी के इंक्रीज़ होने से हमारा सर्कल इस तरह से इंक्रीज़ हो रहा है। अब हम साथ में क्या कहें कि इसका रेडियस भी इंक्रीज़ हो रहा है, तो फिर हमारी शेप क्या होगी, फिर हमारा जो देखिए ये सर्कल है, सर्कल इंक्रीज़ हो रहा है, साथ इसका रेडियस भी इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है। आगे सर्कल इंक्रीज़ हो रहा है तो इसका रेडियस भी इंक्रीज़ हो रहा है, तो इस तरह इसकी शेप जो है बढ़ती जाएगी। तो इस तरह की जो, सॉरी बहुत बुरी शेप बनी है, लेकिन खैर जो भी है, इस तरह की जो शेप है उसे हम फिर क्या बोलते हैं, हेलिक्स बोलते हैं, ठीक है। इस शेप को हम हेलिक्स बोलते हैं और ये हमने हेलिक्स की parametrization पढ़ी है। अब यहाँ पे कुछ कर्व्स की जो इंपॉर्टेंट कर्व्स हैं उनकी स्टैंडर्ड parametrization मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। सर्कल की स्टैंडर्ड, ये आपको लाजमी पता होना चाहिए। सर्कल की स्टैंडर्ड parametrization हमारे पास ये होती है, R T is equal to A cos t A sine t. A यहाँ पे क्या होता है, रेडियस होता है। ellipse की parametrization हमारे पास A cos t B sine t होती है। Hyperbola की A cos hyperbolic t B sine hyperbolic t, ठीक है। इसी तरह हेलिक्स की है A cos t A sine t B t, और ये हमारे पास टोरस की parametrization है। तो ये सारी parametrization जो स्टैंडर्ड parametrization है ये आपको आनी चाहिए ताकि पेपर में क्वेश्चन आए तो आप उसको अटेम्प्ट कर सकें। Thank you.